दोस्तो आज के इंडिया वा इंग्लेंड के चोटे टेस्ट मेस्ट की दूसरी हाइलेट के लिए पूरी वीडियो लाज तक देखिए पहले दिन इंग्लेंड की टीम ने टोस जीत कर दोसो पास रन मनाये और इंडिया की तरफ से अक्षर प्रटेंड ने सबसे ज़्यादा चार विकेट लिये और एवी जदिन अश्वी ने तीन विकेट लिये और भारत की पारी की शुरुवात करी शुपमनगिल और रोईशरमा ने शुपमनगिल पहले ओवर की तीसरी गेंद पर जेमस एंडिरसन का शिकार बन गये और वह सिप जीरो रन मना कर आउट हुए और अगले ही ओवर में रोईशरमा ने जेग लिस की तीन गेंदों पर तीन चोके लगा दिये और रोईशरमा सतारन के स्कोर पर पॉस गए थे अब इंडिया की तरफ से तीसरे नंबर पर चेतेशवर पुजारा बल्लेबाजी करने आए पिछले कुछ दो-तिन मेचों से चेतेशवर पुजारा फोर में नहीं दीख रहे थे रोईशरमा इस समय 30 रनों के स्कोर पर पॉस गए थे चोथे नमर पर इंडिया की तरफ से भारतिय कप्तान विराट कोली को आना पड़ा विराट कोली दो-तिन मेचों से फोर में नहीं दीख रहे थे पाचवे नमर पर इंडिया की तरफ से भलबाजी कना अजीकर राणे ने रोईशरमा की साथ मिलकल 40 रनों की पाट्रशिप कर ली इस समय इंडिया का स्कोर ता 80 रन पर 4 विकिट कप्तान जोरूट ने अजीकर राणे को फोर में देखा तो नोने जल्दी से गेंद जेम्स एंडिरसन के हाथ में देदी और जेम्स एंडिरसन ने अजीकर राणे को 27 रन के स्कोर पर आउट कर दिया और 22 टोग ने एक शांदार केश लपका अजीकर नाडे 37 रन के स्कोर पर पविलियन वापस लोड़ गए और जेमस एंजरसन को अपने मेज का दूसरा विकिट मिल गया छटे नमर पर रिशापंद को बेटिंग लिए आना पड़ा रिशापंद ने रोईशरमा के साथ मिलकर 40 रनों की पार्णेशिप कर ली इसमें इंडिया का स्कोर 120 पर चार विकिट हो गया एक बार फिर जो रूट ने बेन इस्टोक को घेंदी और बेन इस्टोक ने रोईशरमा को 49 रनों के स्कोर पर आउट कर दिया इसके बाद तुरण रोईशरमा ने रिविवी भी लिया लेकिन रोईशरमा उसमें LBW आउट थे रोईशरमा प्याडशा तक से महिद एक रन से दूर रे गए वो टीम इंडिया के लिए 95 रन बना कर आउट हुए और इस तरह बेन इस्टो को मेच का पहला विकिट मिला और टीम इंडिया की आधी टीम परविलन लोड चुकी थी रोईशरमा का विकिट गिरने के बाद टीम इंडिया की मुश्किले बढ़ गई थी एक छोट से विकिट गिरने के बावजूत भी रिशब पंद अपने आपको संबाले रगा और रिशब पंद शांदर पारी खेलते गए इस समय टीम इंडिया का स्कोर 50 ओवर में 121 रन पर 5 विकिट था और साचे नमर पर रवी चंदर अश्विन बलेवाजी करने आए और रवी चंदर अश्विन और रिशब पंद टीम इंडिया की पारी को आगे बढ़ाने लगे इससे में रवी चंदर अश्विन के 5 रन और रिशब पंद 30 रन पर मोजूत थे कप्तान जोरूट ने 97 ओवर में जेग लिच को बुलाया और जेग लिच ने पहली गेंड डाली जिसपे अश्विन को आउट करार दिया लेकिन अश्विन ने रिवी लिया जिसमें वो नोट आउट निकले फिर एक ओर के बाद जेग लिच ने फिर से अश्विन को बॉल डाली और अश्विन 13 रन के स्कोर पर आउट हो गए अश्विन अपनी टीम के लिए 13 रन बनाया और इसी की साथ भारत का 6 विगिट गिरा और भारत का स्कोर 146 रन पर 6 विगिट हो गया एक छोड से विगिट गिरने के बाद भी रिशव पन ने अपनी पारी को संबाले रगा आटे नमबर पर टीम इंडिया की तरफ से वाशिगंडन सुन्दर बल्लेबाजी करने आए 62 ओवर में रिशव पन के एक रन से टीम इंडिया डेट सो के पार पोच गए इस समें टीम इंडिया का स्कोर ता 153 पर छे विगिट इस समें रिशव पन 36 रन पर मोजूद ते तो वाशिगंडन सुन्दर एक रन पर और पहले सेशन के बाद टीम इंडिया का स्कोर 153 रन पर छे विगिट ता जिसमें सबसे ज़्यादा रन रोजशर्मा ने 49 रन और रिशेप पन 36 रन पर नाबाद खेल रहे हैं इंगलिश टीम की तरफ से जेमस एंजर्शन, बेन इस्टोग और जेग लिच ने दो दो विकिट लिये सेशन खतम होने के बाद रिशेप पन्द और वाशेप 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 पन्द औ उनके साथ मिल गए और दोनों ने टीम को खुब धोया वासिगंड़ सुंदर ने भी पिचानू गेंदों भी अपना आठशा तक पूरा किया चुराइसी वे ओवर में रिशब पंद ने छक्का मार कर अपना आठशा तक पूरा किया रिशब पंद की पारिक देखकर रूट के भी पसीने आ गये रूट ने जेपस एंडरसर को बुलाया और जेपस एंडरसन ने रिशब पंदों केच आउट करा दिया रिशब पंद अपनी सेंचूरी में 118 गेंदों में 101 रन बना है जिसमें 13 चोके और दो लंबे लंबे सिकसेस भी शामील है अक्षीर अक्षा पटल बेटिंग बे अक्षा पटल ग्यार रन मना के खेल रहे हैं वाशिब पंद सुंदर शासर रन मना के खेल रहे हैं इसके साथ आज का मेज समाप्त हुआ आज के मेज में सबसे ज़्यादा रिशब पंद से टीम इंडिया और जीत पाईगी हमें कमेंड बहुत से जरूर बदा है रिशब पंद का ये शतक आपको दुआतार लगा